नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि कोरोना महामारी ने सामाजिक समानता के प्रयासों को चुनौती दी है, कैसे? और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है वह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है और तीनों संपादकीय GS Paper सेकंड के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। शुरुआत के दो संपादकीय जिनका शीर्षक है, पहले का A tool for thought, इसे लिया गया है हिंदू से, और वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है the NEET challenge, इसे भी लिया गया है the Hindu newspaper से। और ये दोनों संपादकीय GS Paper सेकंड में शामिल विषय जिसका शीर्षक है स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है the significance of the malabar exercise, इसे लिया गया है हिंदुस्तान टाइम्स से और यह GS Paper सेकंड में ही शामिल विषय जिसका शीर्षक है द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित और भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार से संबंधित है। इन तीनों संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। कल का प्रश्न है कि वैश्विक भूखमरी सूचकांक से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। दो कथन है। पहला कथन, यह एक वार्षिक रिपोर्ट है, और दूसरा कथन, भारत में भुखमरी की स्थिति मध्यम स्तर पर है। तो पहला कथन कि यह एक वार्षिक रिपोर्ट है, यह सही है, जबकि दूसरा कथन कि भारत में भुखमरी की स्थिति मध्यम स्तर पर है, यह गलत है, मध्यम स्तर पर नहीं बल्कि गंभीर स्तर पर है। तो इन दोनों कथनों में से पहला कथन सही है, इसका अर्थ है कि ए, विकल्प ए सही है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है A tool for thought, इसका आधार क्या है? इसका आधार है Covid 19 India national super model नामक अध्ययन। देखते हैं कि यह अध्ययन आखिर है क्या। तो कोविड 19 महामारी के भविष्य को लेकर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने 7 सदस्यीय एक समिति का गठन किया, जिसकी अध्यक्षता आईआईटी हैदराबाद के शिक्षक एम विद्यासागर के द्वारा की गई। और इस समिति के गठित करने का उद्देश्य यह था कि कोविड 19 महामारी के प्रसार का भविष्य आखिर क्या होगा। तो इसके अध्ययन के, के लिए एम विद्यासागर की अध्यक्षता वाली समिति ने मैथमेटिकल मॉडल का उपयोग किया।
अब अगर मैथमेटिकल मॉडल की बात करें तो इसके अंतर्गत किसी प्रणाली का संपूर्ण वर्णन करने के लिए गणितीय अवधारणा और भाषा का प्रयोग किया जाता है। वहीं इस मैथमेटिकल मॉडल का प्रयोग विभिन्न क्षेत्रों में किया जाता है, चाहे वो नेचुरल साइंस हो, चाहे वो इंजीनियरिंग डिसिप्लिन हो या चाहे वो सोशल साइंस हो। तो कोविड 19 महामारी के प्रसार से संबंधित भविष्यवाणी के लिए जिस एम विद्यासागर समिति का गठन किया गया था उसके अनुसार कि अगर भारत में किसी भी प्रकार का कोई लॉकडाउन नहीं लगाया जाता तो जून तक सक्रिय संक्रमण की संख्या हो सकती थी 40 से 147 लाख के बीच। और वहीं अगर लॉकडाउन 1 अप्रैल या 1 मई से लगाया जाता तो जुलाई तक सक्रिय संक्रमण की स्थिति रहती 30 से 40 लाख तक और यह चरम बिंदु पर रहता। वहीं इन्होंने यह बात भी कही है कि भारत में अगर कोविड 19 महामारी के प्रसार की बात करें तो सितंबर माह में यह संक्रमण अपने चरम बिंदु पर पहुंच चुका है, मतलब उसे पार कर चुका है। और जो अभी रुझान मिल रहे हैं कोविड 19 संक्रमण से संबंधित सक्रिय मामलों का, तो यह रुझान यह कहता है कि फरवरी महीने तक आते आते मामला न्यूनतम हो जाएगा। अब इस अध्ययन में यह बात भी कही जा रही है कि जो कोविड 19 संक्रमण से संबंधित सक्रिय मामले जो है और उसमें जो गिरावट देखी जा रही है, तो यह प्रवृत्ति आगे भी जारी रहेगी। कब? वह तब जारी रहेगी जबकि शीत ऋतु में दूसरी लहर ना आए या म्यूटेशन ना हो। वहीं वैसे व्यक्ति जिनका एंटीबॉडी काफी विकसित है या उनमें जो एंटीबॉडी मौजूद है इस कोरोना महामारी या कोरोना वायरस के विरुद्ध, अगर वो लंबे समय तक टिकाऊ स्थिति में रहता है और वहीं जो लोग हैं वो सुरक्षात्मक उपाय जैसे कि मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करते हैं, तो वहीं आईसीएमआर ने अगस्त में अपने नवीनतम सीरो सर्वेक्षण में अनुमान लगाया था कि भारत में 7% वयस्क आबादी वायरस से संक्रमित है। तो समिति के अनुसार कई शहरों में छोटे स्तर पर किए गए सीरो सर्वेक्षण के अनुसार आबादी में 22 से 30% के बीच एंटीबॉडी प्रसार दिखा। और समिति के अनुसार हर्ड इम्यूनिटी, तो इसको विकसित होने के लिए यह आवश्यक है कि आबादी का 60 से 70% कोरोना वायरस से संक्रमित हो। वहीं अगर हम हर्ड इम्यूनिटी की बात करें तो इसका अर्थ है कि यह संक्रमण से होने वाली बीमारी से अप्रत्यक्ष बचाव का एक प्रकार है और यह तब होता है जब जनसंख्या का एक भाग या तो टीकाकरण द्वारा या पूर्व में बीमारी से संक्रमण के द्वारा प्रतिरक्षा को प्राप्त कर लेता है। अब अगर हम इस अध्ययन की समीक्षा करें तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि कोरोना की स्थिति क्या रही है विगत दो महीनों में। 17 सितंबर को कोरोना से संबंधित जो मामले थे वह कितने थे? अंठानवे हजार। और अक्टूबर के शुरुआती 15 दिनों में कोरोना से संबंधित मामलों में 18% की गिरावट देखी गई। इसके साथ साथ मृत्यु दर में भी गिरावट देखी गई है। तो यह जो प्रवृत्ति है कोरोना के मामले से संबंधित, तो यह अध्ययन की पुष्टि करता है। परंतु यह भी सच है कि विगत 10 महीनों में कोरोना वायरस से संबंधित जो भी भविष्यवाणी की गई है वह भविष्यवाणी असफल रही है। और यूरोप में जो हालिया मामला देखा गया है कोरोना से संबंधित जो केस है उसका, तो क्या देखा गया कि उसमें तेजी आ रही है। तो मतलब यहां पर यह है कि जो शीत ऋतु आने वाली है उसमें कोरोना से संबंधित स्वास्थ्य संकट जो है उसमें वृद्धि होने की संभावना हो सकती है। और वही समीक्षा के अंतर्गत हम यह देखें तो भारत के कई शहरों में शीत ऋतु के शुरुआत में वहां के हवा में पार्टिकुलेट मैटर उच्च स्तर पर पाया जाता है। तो यह जो स्थिति है यह श्वास रोगी के लिए एक चुनौतीपूर्ण स्थिति हो सकती है। वहीं National Centre of Disease Control report ने हाल ही में दिल्ली सरकार को यह चेतावनी दी है कि शीत ऋतु में दिल्ली में कोविड 19 से संबंधित मामलों में वृद्धि हो सकती है। अगर हम यह मान लें कि जो अभी भविष्यवाणी की गई है तो यह भविष्यवाणी अगर सही होती है और फरवरी माह में कोरोना के न्यूनतम मामले देखने को मिलते हैं, या यूं कहें कि अगर मामला नहीं देखने को मिलता है, तो सबसे पहले प्राथमिकता इस बात की होनी चाहिए कि टीका और दवाई जो कोरोना वायरस के विरुद्ध हो उसका जल्द से जल्द क्लिनिकल ट्रायल किया जाए और उसके साथ ही साथ सरकार की नीति और व्यक्तिगत व्यवहार, इन दोनों स्तरों पर महामारी के प्रसार को रोकने का प्रयास किया जाना चाहिए। तो इस प्रकार हमने कोरोना महामारी के भविष्य को लेकर जो समिति गठित की गई थी और उस समिति का जो अध्ययन आया उस पर हमने विस्तार पूर्वक चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है the NEET challenge और इसका आधार क्या है? नीट परीक्षा। अब देखिए, नीट परीक्षा से संबंधित जितनी भी परेशानियां या कठिनाइयों की बात कही जा रही थी, तो उन सारी कठिनाइयों और परेशानियों से संबंधित जो भविष्यवाणियां थी उसको दूर कर दिया गया और नीट परीक्षा का सफलतापूर्वक संपादन कर लिया गया।
उस समय किया गया जबकि सामान्य क्रियाकलाप का पालन करना अत्यंत ही कठिन हो जाता है, जैसा कि संपादकीय में कहा गया है। अब अगर NEET परीक्षा की प्रकृति की बात हम करें तो उसके पाठ्यक्रम वह स्वीकृत रूप से स्तरीय मेडिकल शिक्षा को प्रदान करता है, जिसका उद्देश्य निश्चित रूप से गुणवत्ता युक्त मेडिकल स्नातक की डिग्री प्रदान करना है। अब देखें कि NEET का जो पाठ्यक्रम है या पाठ्यक्रम की जो प्रकृति है, अगर उसकी तुलना विभिन्न राज्यों के शिक्षण पाठ्यक्रम से करें तो उसमें बहुत बड़ा अंतर है। अब यहां पर यह है कि अगर राज्य सरकार इस प्रकार के पाठ्यक्रम के अनुरूप शिक्षण प्रणाली का विकास भी करे, अगर इस प्रकार के गुणवत्ता युक्त कार्य को करे, तो उसमें ना केवल मेहनत की आवश्यकता है बल्कि उसमें समय भी लगेगा। अब यहां यह भी महत्वपूर्ण है कि राज्यों में ना केवल अलग-अलग शिक्षण प्रणाली है, अलग-अलग पाठ्यक्रम मौजूद है, बल्कि जो छात्र हैं वो विभिन्न परिस्थितियों से भी आते हैं। जैसे कुछ छात्र गरीब होते हैं, कुछ छात्र दूरस्थ क्षेत्रों से आते हैं जहां की संसाधन की कमी रहती है। तो अब यहां पर यह है कि इन छात्रों के समक्ष सबसे बड़ी चुनौती इस बात की है कि वह कैसे अपना तादात्म्य स्थापित करें NEET के पाठ्यक्रम के साथ। क्योंकि अगर हालिया परीक्षा में प्राप्त अंकों की बात करें तो एक नहीं दो दो छात्रों ने कुल प्राप्तांक जितने हैं तो उनका कुल अंक और कुल प्राप्तांक दोनों बराबर है। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि राज्य आधारित जो शिक्षण प्रणाली है और जो पाठ्यक्रम है उसमें वर्षों तक मेहनत करने की आवश्यकता है, ताकि वैसे छात्र जो राज्य के स्कूली पाठ्यक्रम पर आधारित शिक्षण प्रणाली का अनुसरण कर रहे हैं वह भी NEET की परीक्षा में सफल हो सकें। और इसके लिए अगर कोचिंग संस्थानों की मदद लेने की आवश्यकता पड़े तो राज्य सरकार कोचिंग संस्थानों की भी मदद ले सकते हैं, लेकिन उसमें व्यवस्था यह करनी पड़ेगी कि छात्रों को पढ़ने के लिए उन्हें सब्सिडी देना पड़ेगा। उसके अलावा जो एमबीबीएस की सीट है उसको भी रिजर्व कर सकते हैं, जैसा कि तमिलनाडु की सरकार ने किया है। तमिलनाडु की सरकार ने एमबीबीएस का जो 7.5% सीट है वह तमिलनाडु राज्य सरकार के स्कूली छात्र जो है उनके लिए सुरक्षित रखा है या आरक्षित रखा है। अब देखें, महामारी की इस स्थिति में सकारात्मक प्रभाव की स्थापना के लिए यह आवश्यक है कि एक ऐसी प्रणाली का निर्माण किया जाए जो आधारित हो किस पर? सार्वभौमिक पहुंच पर और सार्वभौमिक वहन पर, चाहे वह आर्थिक वहन हो चाहे वह सामाजिक वहन हो। और विशेषकर यह व्यवस्था दिखनी चाहिए कहां पर? स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में। तो आखिर यह बात क्यों कही जा रही है? यह जो बात कही गई है सार्वभौमिक पहुंच और सार्वभौमिक वहन की, वह इसलिए क्योंकि महामारी के इस परिदृश्य में अगर NEET परीक्षा में हम अभ्यर्थियों की या उम्मीदवारों की उपस्थिति पर गौर करें तो छात्राओं की उपस्थिति में गिरावट देखी गई है।
आंकड़े यह बताते हैं कि 2017 से लेकर 2020 तक में, 2020 ऐसा पहला साल है जहां पर कि छात्राओं की उपस्थिति में गिरावट देखी गई है। अगर 2019 के आंकड़े देखें तो जो छात्र वो कितने 92% उपस्थित हुए थे और छात्राएं कितनी 93%, जबकि 2020 का आंकड़ा क्या कहता है कि छात्र कितने उपस्थित हुए थे 86%, जबकि छात्राएं 85%। तो यह पुष्टि कर रही है किस बात की कि जो शिक्षक या विशेषज्ञ यह बात कहते हैं कि महामारी का सबसे ज्यादा प्रभाव शिक्षा पर देखा जाएगा और शिक्षा में भी महिलाओं और लड़कियों की शिक्षा पर सबसे ज्यादा प्रभाव देखा जाएगा, तो उच्च शिक्षा पर यह प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा रहा है जहां की महिलाएं और लड़कियां प्रभावित हो रही हैं। देखिए, यह सही है कि महामारी के इस संक्रमण ने भेदभाव को बढ़ाया है और यह जो महामारी का परिदृश्य है तो उसमें प्रणालीगत जो असमानता है वह काफी मजबूत हुई है और महिलाओं को काफी प्रभावित किया है। एक और उदाहरण देखिए कैसे प्रभावित किया है। तो चालू वर्ष में अगर हम मनरेगा में कार्य लेने वालों की संख्या देखें तो महिला की भागीदारी इस चालू वित्त वर्ष के शुरुआत के सात महीनों में क्या है, वह निम्न स्तर पर है अगर हम पिछले आठ वर्ष से तुलना करें तो। वहीं जून महीने का जो रोजगार का आंकड़ा है वह क्या कहता है, वह यह कहता है कि रोजगार खोने वालों की अगर हम दर की बात करें तो महिलाएं ज्यादा हैं पुरुषों की तुलना में। अब आप यह देखिए कि अगर महिलाएं रोजगार खो रही हैं तो महिला श्रमिकों के समक्ष कैसी स्थिति उत्पन्न होगी? या तो वो कम वेतन या मजदूरी में कार्य करने को मजबूर होंगी, या काम नहीं करना चाहेंगी तो घरों में रहेंगी, और अगर घरों में रहेंगी तो फिर घरेलू जो हिंसा है उसमें बढ़ोतरी होगी। और यह बात कि महामारी के इन दिनों में घरेलू हिंसा में बढ़ोतरी हुई है, तो आंकड़े यह सिद्ध कर रहे हैं कि घरेलू हिंसा में बढ़ोतरी हुई है। तो दशकों से भारतीय महिलाओं ने शिक्षा और आकांक्षा के माध्यम से परिवार, सामाजिक संरचना और संस्था के स्तर पर मौजूद असमानता को चुनौती दी है। अब महामारी ने महिलाओं के समक्ष उनकी स्वायत्तता, उनके स्वास्थ्य, उनके पोषण और उनके सामान्य कल्याण के समक्ष चुनौती पेश की है। तो नीति निर्माताओं के लिए यह आवश्यक है कि महिलाओं के समक्ष यह जो चुनौती विभिन्न स्वरूपों में दिख रही है उसको समाप्त करने के उपाय अपनाएं। तो इस प्रकार हमने NEET एग्जाम के साथ-साथ उन विभिन्न चुनौतियों पर भी एक नजर डाली जो वर्तमान में दिख रही है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे संपादकीय की ओर। जो हमारा तीसरा संपादकीय है उसका शीर्षक है the significance of the Malabar exercise. इसका आधार क्या है? इसका आधार है मालाबार नौसेना अभ्यास में ऑस्ट्रेलिया को आमंत्रण।
चलिए एक नजर डालते हैं मालाबार नौसेना अभ्यास पर। मालाबार नौसेना अभ्यास, इसकी शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ बानवे में, और यह द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास प्रारंभ में था, जिसमें भारत और अमेरिका वार्षिक तौर पर यह नौसेना अभ्यास करते थे। शुरुआत कब से हुई? उन्नीस सौ बानवे से। दो हज़ार सात ईस्वी में भारतीय नौसेना ने आमंत्रित किया था या आमंत्रण दिया था किनको किनको? जापान, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर की नौसेना को। और दो हज़ार पंद्रह ईस्वी में जापान स्थायी रूप से इस नौसेना अभ्यास में शामिल हुआ और जापान के शामिल होते ही यह नौसेना अभ्यास द्विपक्षीय से त्रिपक्षीय हो गया। अब दो हज़ार बीस में ऑस्ट्रेलिया को मालाबार नौसेना अभ्यास में शामिल होने के लिए आमंत्रण दिया जा चुका है और यह जो अभ्यास होगा वह दो भाग में होगा। पहला अंडमान निकोबार द्वीप समूह के उत्तर में बंगाल की खाड़ी में और दूसरा अरब सागर में। इसका अर्थ यह है कि मालाबार अभ्यास दो हज़ार बीस में चार देश शामिल होंगे, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत। और यह इशारा है किसका? क्वाड का। तो मतलब यहां पर यह कि मालाबार अभ्यास दो हज़ार बीस के द्वारा क्वाड के बनने की अगर हम बात करें तो वह गति क्या हो रही है? वह तेज हो रही है। और इस क्वाड का उद्देश्य क्या है? उसका उद्देश्य है हिंद प्रशांत क्षेत्र में खुला और मुक्त आवागमन की व्यवस्था को बनाना और चीनी नौसेना के जो प्रसार या आक्रामक की नीति है उसको चुनौती पेश करना। वहीं आगे यहां पर यह है कि क्या यह जो क्वाड है उसको लेकर चीन ने अपनी प्रतिक्रिया दी है? बेशक चीन ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। चीन के विदेश मंत्री ने क्या कहा, जरा उस पर गौर कीजिए। उनका यह कहना है कि यह जो क्वाड है यह यूएस इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है और यह एक गंभीर खतरा है। कहां पर? हिंद प्रशांत क्षेत्र में। वह कैसे? वह इस तरीके से कि इसके माध्यम से यहां पर विभिन्न वर्गों या विभिन्न देशों के बीच में मतभेद में वृद्धि होगी। यह वही चीन है जिसने इसी क्वाड को दो हज़ार अठारह ईस्वी में संज्ञा दी थी। किसकी? समुद्री झाग की, सी फोम की। इतना ही नहीं, चीन देखिए कितना सक्रिय हो चुका है। ग्यारह से पंद्रह अक्टूबर के बीच चीन ने क्या किया कि आसियान जो है देश, उनमें बीजिंग के हित को तलाशा और उसके लिए उसने क्या किया कि कंबोडिया, इंडोनेशिया, लाओस, थाईलैंड और सिंगापुर में यात्रा की। किसने? चीन के विदेश मंत्री ने। अब देखिए, विश्व के बड़े लोकतांत्रिक देशों में इस बात पर सहमति बन चुकी है कि चीन खतरा है। किन किन संदर्भों में? राजनीतिक प्रणाली के संदर्भ में, आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था के संदर्भ में और वैश्विक कानून के संदर्भ में, खासकर अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्षेत्र के संदर्भ में। वहीं अमेरिका ने लद्दाख और ताइवान, इन दोनों क्षेत्रों पर चीन के आक्रामक नीति की निंदा की और उसके साथ ही साथ उस अमेरिका ने इंडो पैसिफिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण शक्तियों को दीर्घकालिक संबंधों के रूप में अपने पास रखा है और उस पर बल दिया है।
वहीं संपादकीय में आगे यह बात कही जा रही है कि विगत आठ महीनों में चीन और क्वाड देशों के संबंध में परिवर्तन हुआ है, संबंध बदले हैं। और अगर हम क्वाड देशों में भारत की बात करें तो भारत के संबंध चीन के साथ विगत आठ महीनों में बेशक बदले हैं, क्योंकि चीन की नीति काफी आक्रामक हो चुकी है भारत चीन की सीमा पर। इसीलिए भारत के लिए आवश्यक है कि प्रत्येक अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को टटोले जिससे भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मजबूत हो। और यह देखा गया कि जब जब भारत की स्थिति मजबूत होती है तब तब चीन का रुख भारत के प्रति नरम हो जाता है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है 2000 जो नई, जो 21वीं सदी की अगर हम बात करें तो उसके प्रारंभिक दशक में जब भारत और अमेरिका के संबंधों में तेजी आई तब चीन के तेवर काफी बदल गए। तो मतलब यहां पर यह है कि चीन के साथ भारत का जो संबंध है या चीन का जो रुख है वो भारत के प्रति इस बात पर निर्भर करता है कि भारत आर्थिक रूप से कितना मजबूत है, उसके साथ-साथ भारत के पास कौन-कौन से मजबूत साझेदार हैं। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि पर्वतीय क्षेत्र में जो अभी अशांति का माहौल है तो वहां शांति स्थापना संभव है समुद्री मार्ग से। तो हमने तीन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा की है। देखते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न है कि स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में अस्पृश्यता निवारण समिति की शुरुआत निम्न में से किसने की थी? ऑप्शन देखिए, A doctor Ambedkar, B Jyotiba Phule, C Ramadevi Chaudhary, D Vinoba Bhave. Comment section में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.